नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं मेहरानगढ़ किले के बारे में, तो बने रहिए वीडियो के अंदर। वेल, दोस्तों, आपको बता दें कि मेहरानगढ़ किला, जिसको मेहरान किले के रूप में भी जाना जाता है, इस किले को चौदह में राव जोधा द्वारा जोधपुर में बनवाया गया था। यह किला देश के सबसे बड़े किलों में से एक है और 410 फीट ऊंची पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। मेहरानगढ़ किला विशाल दीवारों द्वारा संरक्षित है। इस किले का प्रवेश द्वार एक पहाड़ी के ऊपर है जो बेहद शाही है। किले में सात द्वार हैं जिनमें victory gate, Fateh gate, Bhairav gate, डेढ़ कामगरा गेट, फतेह गेट, माटी गेट और लोहा गेट के नाम शामिल है।
वेल, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप दानोदिया। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही इंफॉर्मेशन मिलती रहे। वेल, दोस्तों, बात करें मेहरानगढ़ किले के इतिहास की तो आपको बता दे कि मेहरानगढ़ किले का इतिहास काफी दिलचस्प है, जो हमें उस समय में वापस ले जाता है जब पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान राठौर शासक राव जोधा ने चौदह में जोधपुर की स्थापना की थी। राजा राममल के पुत्र राव जोधा ने शहर को मंडोर से शासित किया, लेकिन फिर उसने अपनी राजधानी को जोधपुर स्थानांतरित कर दिया था। इसके बाद उन्होंने भाउचेरिया पहाड़ी पर किले की नींव रखी, जिसकी दूरी मंडोर से सिर्फ नौ किलोमीटर थी। मेहरान का अर्थ सूर्य है, इसलिए राठौरों ने अपने मुख्य देवता सूर्य के नाम से इस किले को मेहरानगढ़ किले के रूप में नामित किया। इस किले के मुख्य निर्माण के बाद जोधपुर के अन्य शासकों मालदेव महाराजा, अजीत सिंह महाराजा, तखत सिंह और महाराजा हनवंत सिंह द्वारा इस किले में अन्य निर्माण किए। मेहरानगढ़ दुर्ग के निर्माण के समय एक व्यक्ति की स्वैच्छिक बलि चाहिए थी, जिसके लिए राजा राम मेघवाल ने स्वैच्छिक बलि दी थी। वेल, दोस्तों, कैसी लगी जानकारी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह की बेस्ट इंफॉर्मेशन के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.